जय माता दी। मां भगवती के पावन पाठ श्री दुर्गा सप्तशती के तीसरे अध्याय को प्रारंभ करने जा रहा हूं। कैसे मां भगवती ने उस दुष्ट महिषासुर का वध किया और उसकी सारी सेना का कैसे नाश किया, आइए सुनते हैं। त्रिनेत्र धारिणी जगदम्बा के कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। सेना और महिषासुर के वध की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। जग जननी माँ अम्बे जी को सभी मनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। माँ आदिशक्ति जगदम्बा की हम गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
ये कथा है बड़ी महान, सब सुनो लगा के ध्यान। इस कथा की है पहचान, मिले मुँह मांगा वरदान।
बोले ऋषि मृत सेना देख चिक्षुर हुआ हैरान, क्रोध में आकर अम्बे माँ के हरने चला था प्राण। बाण चलाए माँ पर जैसे बरस रहा हो नीर, नष्ट किए सब बाण मात ने हो करके गंभीर। क्रोधित दैत्य ने माता पर था शूल प्रहार किया, मात भगवती ने उस शूल को पल में ही काट दिया। रथ घोड़े और हाथी सारथी माँ ने मार गिराए, फरसा धनुष नष्ट कर चिक्षुर पर बाण चलाए। उड़ी धज्जियां महिषासुर के आज बताते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। सेना और महिषासुर के वध के गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
ये कथा है बड़ी महान, सब सुनो लगा के ध्यान। इस कथा की है पहचान, मिले मुँह मांगा वरदान।
ऊंचे गगन पे चमक रहा प्रकाश माँ का चमचम, ढोल नगाड़े बाज रहे थे मधुर ताल छन छन। देवताओं का दुष्ट वो चामर आगे बढ़ आया, करने वो प्रहार शक्ति का माता पर धाया। महादैत्य ने माता पर था शूल प्रहार किया, बस हुंकार से माता ने फिर शूल को नष्ट किया। माता का वो वीर सिंह जा गज मस्तक बैठा, खूब लड़ा वह दैत्य से भक्तों मारा और पीटा। अंत किया उस वीर सिंह ने आज बताते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। सेना और महिषासुर वध की हम गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
ये कथा है बड़ी महान, सब सुनो लगा के ध्यान। इस कथा की है पहचान, मिले मुँह मांगा वरदान।
कराल नाम का महादैत्य माता ने था मारा, ताम्र अंधक को बाणों से माता ने मारा। गदा की चोट से उद्धत का माँ ने उद्धार किया, बिंदी पाल से वाष्कल का माँ ने संहार किया। किया लाखों महादैत्यों का नाश मान तत्काल, योद्धा बड़ा जो जान गवा कर भूपे गिरा विडाल। दुर्धर और दुर्मुख दोनों को भेज दिया यमलोक, महिषासुर के अंतर मन अब पड़ गया गहरा शोक। भैंसे का धरि रूप महिषासुर क्रोध बताते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। सेना और महिषासुर के वध की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
ये कथा है बड़ी महान, सब सुनो लगा के ध्यान। इस कथा की है पहचान, मिले मुँह मांगा वरदान।
रूप धरा भैंसे का असुर ने युद्ध किया आरंभ। देवी माँ की सेना में फिर शोभ हुआ प्रारंभ। माँ के गणों पर थुथनों और सींगों से किया प्रहार। कभी वेग से कभी पूंछ से करता चोट अपार। अपने वार से पर्वत उसने फेंके भू से उखाड़। वेग से पृथ्वी होके व्याकुल करती करुण पुकार। सागर की लहरों से धरा पर आया एक भूचाल। सींगों के वार से बादल का रूप हुआ बदहाल। विशाल श्वास के वेग से पर्वत उड़ उड़ जाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। सेना और महिषासुर के वध की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
ये कथा है बड़ी महान, सब सुनो लगा के ध्यान। इस कथा की है पहचान, मिले मुँह मांगा वरदान।
वध करने की मंशा ले देवी ने क्रोध किया। पाश फेंक उस महादैत्य को माँ ने बांध लिया। तभी अचानक भैंसे से बन सिंह रूप आया। उसी रूप में मारने को माता ने हाथ बढ़ाया। तभी खड़कधारी पुरुष बन सामने वो प्रकटा। वीर सिंह भी देख असुर को तुरंत उछल झपटा। माँ ने बाणों की वर्षा कर उसको बींध लिया। तभी असुर महिषासुर ने भी गज का रूप लिया। हुई क्रोधित माँ अम्बे वो तुम्हें बताते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। सेना और महिषासुर के वध के गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
ये कथा है बड़ी महान, सब सुनो लगा के ध्यान। इस कथा की है पहचान, मिले मुँह मांगा वरदान।
पहले की भांति भैंसा बन करने लगा कोहराम। क्रोध भरी मधुपान मकर के करने लगी संग्राम। उछल के महिषासुर को माँ ने पैरों से दबा लिया। तलवार चलाकर सिर उसका फिर धड़ से अलग किया। हुई गगन से पुष्पों की वर्षा होने लगी जयकार। गंधर्व राज माँ के गुण गाए बाजे मधुर झनकार। मात चंडिका की ये गाथा जो रस पान करे। मुनेंद्र प्रेम जी सुमिर शारदा माँ का ध्यान धरे। संजय भी महामाया को अब शीश झुकाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। सेना और महिषासुर के वध की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
ये कथा है बड़ी महान, सब सुनो लगा के ध्यान। इस कथा की है पहचान, मिले मुँह मांगा वरदान।